Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे क्या मुझे हियरिंग एड लगाने चाहिए। दोस्तों, बट हियरिंग एड के डिस्कशन से पहले आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना एंड दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ENT से रिलेटेड उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, बहुत बार पेशेंट को क्या है कि जो है डे टू डे एक्टिविटी में डिक्रीज हियरिंग के कारण बहुत बार जो है उसको ऐसी परिस्थिति का सामना पड़ना पड़ता है कि अगले वाला जो बोल रहा है आपको उसका इंटरप्रेट नहीं हो रहा, समझ भी नहीं पा रहे आप, और आप जब उसका ट्रीटमेंट कराने जाते हैं डॉक्टर उसमें बोलता है इसमें कहीं कोई सर्जरी की ज़रूरत नहीं है, आपको हियरिंग एड लगाना है, और आपके लिए एक ऐसी स्थिति बन जाती है कि मैं हियरिंग एड नहीं लगाना चाहता, मेरे को सर्जरी कर दो। दोस्तों, इस चीज़ को अच्छे से समझ लेना चाहिए, जहाँ सर्जरी की ज़रूरत है वहाँ सर्जरी होती है, जहाँ सर्जरी की ज़रूरत है वहाँ सर्जरी नहीं होनी चाहिए। कान के अंदर जो डिक्रीज हियरिंग के बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसमें सर्जरी का कहीं कोई रोल नहीं है। दोस्तों, अगर आपकी जो नर्व है जो आवाज़ को ब्रेन तक लेके जाती है, जिसको हम वेस्टिबुलोकोक्लियर नर्व बोलते हैं, बहुत बार क्या है किन्हीं कारणों से वो नर्व वीक हो जाती है। बहुत बार जो है कुछ जो है वो ड्रग्स की टॉक्सिटी के कारण होता है, हाई ग्रेड फीवर के कारण होता है, सडन जो है ट्रॉमा, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स उनके कारण हो जाती है। बहुत बार जो है वो ए, कई बार जो है कोई स्वतः है कई बीमारियों के कारण या लंबी जो है आपको ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ है, ये बहुत सारे कारण हैं जिनके कारण वो नर्व वीक हो जाती है। आपका ईयर ड्रम, कान का पर्दा, rest everything is okay. So ऐसी स्थिति में दोस्तों अगर डॉक्टर ने आपको, चिकित्सक ने ये सलाह दी है कि आपको हियरिंग एड लगाना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में दोस्तों ये आप ध्यान रखें कि आपको हियरिंग एड लगाना ही चाहिए। उसका कारण है नंबर वन, अगर आप हियरिंग एड नहीं लगाओगे तो जो आपकी बची हुई जो हियरिंग जो आपका लेवल है दोस्तों वो धीरे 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 स्ने स्ने वो डाउन आ जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, आपके ईयर के अंदर जो आपकी सुनाई का क्षमता है, सुनाई का सिस्टम है, वो धीरे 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 डैमेज होने से हमारे को ईयर के अंदर सही सही आवाज़ आने लग जाती है, जिसको हम टिनाइटिस बोलते हैं, जो अगर एक बार स्टार्ट हो गया बहुत बार क्या है वो बात तक आता रहता है। दोस्तों, अगर आप हियरिंग एड लगाते हैं, सुनाई का मशीन लगाते हैं, तो आपको क्या है, एक तो जो आपकी हियरिंग का सिस्टम है, थ्रेशोल्ड है, वो डाउन नहीं जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, आपको डे टू डे एक्टिविटी में आपकी लाइफस्टाइल में इम्प्रूवमेंट होगा। बहुत बार कोई अगर कोई लॉयर है या कोई ऐसा सोशल एक्टिविटिस्ट है जहाँ पे वो उसको हियरिंग अगर आपको प्रॉपर नहीं देती है तो आपको जो है उसका बहुत खामियाजा भुगतना पड़ता है। सो दोस्तों, हियरिंग एड आपको लगाने की ज़रूरत है तो आपको लगाना चाहिए। अगर हियरिंग एड की बात करते हैं तो हियरिंग एड कितने का आता है, क्या उसकी कॉस्ट होती है, वो जो है वो कॉस्मेटिकली अच्छा है कि नहीं। तो दोस्तों, अगर मोटा-मोटा अगर हम हियरिंग एड की बात करते हैं तो आजकल ऐसे ऐसे हियरिंग एड भी हैं जो एक कान के अंदर जो आईटी हियरिंग एड्स जो है इनसाइड लगते हैं, वो बाहर नहीं दिखते, विजिबल नहीं होते, तो वो हियरिंग एड भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। और दोस्तों, हियरिंग एड में क्या होता है, अगर अच्छी क्वालिटी का आप हियरिंग एड लगाते हो तो आपको जो है वो सुनने में भी बहुत अच्छा हेल्प करता है। टाइम टू टाइम उसकी मेंटेनेंस है, जो हियरिंग एड जो ऑडियोलॉजिस्ट या डॉक्टर से आपने लगाया है उनसे समय समय पे उसका चेकअप होना चाहिए कि मेरा हियरिंग एड की बैटरी ठीक है कि नहीं है, मेरा जो उसका मोल्ड है उसका नाप सही बना है कि नहीं है, जिससे मेरे को जो है ईयर से बाहर की आवाज़ अंदर और अंदर की बाहर नहीं आए, जिससे मेरे को अच्छे से सुनाई दे। सो दोस्तों, अगर आपको हियरिंग एड एडवाइज किया है, आपकी हियरिंग कम है तो डेफिनेटली आपको हियरिंग एड लगाना चाहिए, जिससे आने वाले जो है दुष्परिणाम अपने ईयर पे अंदर जो है सुनाई कम और होने के नहीं हो। सो आई थिंक दोस्तों, this information regarding the hearing aid is useful for you. You can share to your family, friends and colleagues just to create awareness about the decrease hearing problem. Thank you.